इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मैक्स लाइफ के term insurance प्लान के बारे में। जी हाँ, तो देखिए ये पहला ऐसा जो है टर्म प्लान था जिसने सबसे पहले जीरो कॉस्ट term insurance को जो है यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था मार्केट के अंदर। साथ में गाइस हम लोग जानेंगे कि मैक्स लाइफ के यूएसपी पॉइंट्स क्या है, जीरो कॉस्ट term insurance आखिर होता क्या है। साथ में आप लोगों के जितने भी कॉमन क्वेश्चंस होंगे term insurance को लेने से पहले, प्लस उसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए, ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के माध्यम से। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो देखिए गाइस पहले मैक्स लाइफ कंपनी के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। जिन लोगों को नहीं पता, मैक्स लाइफ एक अलग कंपनी है और इन्होंने एक जॉइंट वेंचर बनाया है एक्सिस बैंक के साथ में। दो हज़ार एक के अंदर इसकी शुरुआत हुई थी max life insurance के नाम, नाम पे और ये एक जॉइंट वेंचर है। अगर इसके मैं एयूएम साइज की बात करूँ, एक लाख करोड़ से ज़्यादा का इसका एयूएम साइज है। प्लस गाइस इसके रिसेंटली में जो लेटेस्ट क्लेम पेड जो परसेंटेज है वो 99.34% का है। जैसे गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये लेटेस्ट यहाँ पे ब्राउचर है आईआरडीए का, जिसके अंदर अगर मैं Compare करना चाहूँ जिसको जैसे कि लीडिंग ब्रांड्स हो गया आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की अगर आप देखेंगे तो 97.82 है और एचडीएफसी के लाइफ का देखेंगे तो 98.66% है। वहीं पे अगर आप यहाँ पे सिंपली मैक्स लाइफ का देखेंगे तो 99.34% का यहाँ पे आपको क्लेम पेड जो है परसेंटेज मिलता है, जो कि अपने आप में मार्केट में सबसे ज्यादा यहाँ पे हाईएस्ट माना जा सकता है। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं 2021-22 के अंदर टोटल इनके जितने भी यहाँ पे क्लेम्स थे वो सारे के सारे ऑलमोस्ट जो है पेड हुए हैं। कोई भी यहाँ पे क्लेम रिजेक्शन में यहाँ पे आपको कोई नहीं मिलेगा। क्लेम रैपिडेट का मतलब होता है कि उस पॉलिसी के अंदर वो टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे जो है मेंशन नहीं थी, जिस कारण से उनको क्लेम यहाँ पे पे नहीं किया गया। साथ में गाइस अगर आप पिछले चार पांच सालों में भी इनका क्लेम यहाँ पे परसेंटेज देखेंगे तो यहाँ पे इनका हाईएस्ट होता जा रहा है। अब गाइस टर्म प्लान लेने से पहले आपको कुछ चीजें यहाँ पे ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि पीरियड क्या होना चाहिए टर्म प्लान का, कितना आपको कवर करना है, पेमेंट का आपका मोड क्या होना चाहिए, आपको लमसम पे करना है, लिमिटेड पे करना है। साथ में पेमेंट जो आप पे आउट का जो आप मोड चूज करेंगे कि कैसे आपको पैसा मिलेगा, आपको लमसम रखना है, आपको इंस्टॉलमेंट में रखना है, तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। इन सभी पे डिस्कशन से पहले मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा पॉलिसी बाजार डॉट कॉम को, क्योंकि यहाँ पे आप पे बीस से भी ज्यादा कंपनियों के टर्म प्लान को सिंपली Compare कर सकते हैं एक ही स्क्रीन के ऊपर। प्लस गाइस पॉलिसी बाजार से बाय करने पे आपको पांच एडिशनल बेनिफिट मिल जाते हैं। आपको एक डेडिकेट क्लेम यहाँ पे असिस्टेंट मिल जाता है, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाता है प्रीमियम्स के ऊपर, साथ में आपको अनबायस और सर्टिफाइड एडवाइजर मिल जाते हैं। प्लस गाइस इनके इक्यावन सिटीज के अंदर वॉक इन स्टोर है जहां पे आपको एडवाइजरी मिल जाती है। प्लस गाइस इनके जो एडवाइजर है आपको डोर स्टेप भी यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो गाइस देर किस बात के, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रहा हूं, एक बार यहाँ पर जरूर चेकआउट कीजिए। सो चलिए गाइस हम लोग इन कुछ एफएक्यूज को यहाँ पे जान लेते हैं। तो पहली चीज ये कि कई लोग ये कहते हैं कि आपको टर्म प्लान की रिक्वायरमेंट ही क्या है, इससे बेटर है आप यूलिप प्लान या फिर जो मनी बैक गारंटी प्लान होते हैं उनको आप कवर कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इंश्योरेंस भी ऑफर होता है, पैसा भी वापस मिलता है। लेकिन देखिए वहां पे उन टाइप के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसके अंदर आप जो है अपना प्रीमियम जो है अपना ऑटोमेटिकली इंक्रीज कर देते हैं, यानी जितना आपका life insurance कवर इंक्रीज होगा उतना आपका प्रीमियम बढ़ता है। जबकि टर्म प्लान में ऐसा नहीं होता, आप सिंपली हजार रुपए महीना देकर भी एक करोड़ का यहाँ पे टर्म प्लान ले सकते हैं।
अब गाइस बात करते हैं कितनी लाइफ आपको कवर करनी चाहिए। तो आइडियली आपकी साल भर के अंदर जितना भी एक्सपेंस होता है या जितनी भी आप इनकम होती है आपकी, उसका 25 एक्स एटलीस्ट आपको कवर करना चाहिए। यानी कि अगर आप साल भर का 5 से 6 लाख रुपए कराते हो, कमाते हो, तो एटलीस्ट आपका 1 करोड़ का तो कवर होना ही चाहिए। साथ में गाइस लोगों का क्वेश्चन ये होता है कि किस एज तक मुझे यहाँ पे कवर करना चाहिए। तो नॉर्मली आपको 60 तक कवर करना चाहिए, जब तक आप रिटायर्ड नहीं जाते या फिर आपकी जो लाइबिलिटीज है वो यहाँ पे खत्म नहीं हो जाती है। साथ में गाइस सबसे बढ़िया टाइम क्या रहता है टर्म प्लान को बाय करने का, तो जितनी जल्दी आप बाय करेंगे उतना बेटर रहेगा, क्योंकि अगर आपकी एज बढ़ती है तो आपका टर्म प्लान का जो प्रीमियम होता है वो भी इंक्रीज होता है और हर साल ये जो प्रीमियम है सिक्स टू फाइव परसेंट की रेट से बढ़ता है। साथ में बताना चाहूंगा टर्म प्लान के जो प्रीमियम होते हैं वो वैरी नहीं करते। एक बार अगर आपने ले लिया, आपका टर्म प्लान प्रीमियम यहाँ पे फिक्स हो गया, उसके बाद में आपका लाइफ टाइम वही रहने वाला है। साथ में गाइस कई लोग जो प्रीमियम पेइंग टर्म होता है उसको लिमिटेड पे कर देते हैं। तो देखिए ये कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं है, आप अपनी बेसिकली life insurance करवा रहे हैं तो आपको हमेशा यहाँ पे रेगुलर पे रखना चाहिए। साथ में जो पे आउट है वो आप सिंपली यहाँ पे लमसम कर सकते हैं ताकि आपकी फैमिली को सीधा पैसा एक साथ ही मिले। तो चलिए गाइस जान लेते हैं कि मैक्स लाइफ के अंदर यहाँ पे कितना मेरा प्रीमियम आने वाला है। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपनी जो एज है जो है ट्वेंटी नाइन ईयर्स रखी है और टेन टू फिफ्टीन लाख का इनकम ब्रैकेट रखा है और नॉन स्मोकर रखा है। तो स्क्रीन के सामने देख सकते हैं आप, अगर मैं अपने आप को 60 तक यहाँ पे सिंपली कवर करता हूँ तो ग्यारह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये का मेरा यहाँ पे प्रीमियम आता है, जिसको अगर आप लीडिंग ब्रांड के साथ में कंपेयर करेंगे तो ऑब्वियसली कम है। अगर इस बात करते हैं कि ये काम कैसे करेगा, तो सिंपली मुझे ग्यारह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये साल भर का पे करना है और बीच में कभी भी यहाँ पे अगर जो है डेथ वगैरह होती है तो फैमिली को सीधे एक करोड़ रुपये मिलते हैं। और ये बेसिकली मेरी जो पॉलिसी है जब तक मैं 60 का नहीं हो जाता हूं तब तक बेसिकली ये कवर करता है। इस पॉलिसी के अंदर गाइस मेरे को दो जो है एडिशनल फ्री के अंदर बेनिफिट भी मिलता है। पहला होता है earlier pay out the terminal illness. तो गाइस टर्मिनल इलनेस बेसिकली क्या होती है, ये एक ऐसी बीमारी होती है जो कि लाइलाज होती है, मतलब डॉक्टर सिंपली आपको लिख करके दे सकता है कि इतने टाइम के अंदर आपके यहाँ पे डेथ हो सकती है। तो गाइस उस केस में क्या होगा, आपको प्रीमियम पे करने की जरूरत नहीं है। अगर आप जिंदा है उसके बावजूद भी मैक्स लाइफ जो इंश्योरेंस कंपनी है आपका जो टर्म प्लान के अंदर जो भी आपका पे आउट होगा एक करोड़ रुपए जैसे, वो सिंपली आपकी फैमिली को प्रोवाइड कर देती है। इसके अलावा गाइस इसके अंदर get your premium back for the free का भी फीचर मिलता है, जिसको हम लोग जीरो कॉस्ट term insurance यहाँ पे बोलते हैं। अब ये काम कैसे करता है, तो गाइस इसके अंदर सिंपली जो है आपका जो एज कवर होता है वो आपको बढ़ाना पड़ता है, इससे स्लाइटली आपका प्रीमियम भी यहाँ पे इंक्रीज होगा। लेकिन यहाँ पे आपका अच्छा ऑप्शन ये मिलेगा कि जब आप 68 के हो जाते हैं तो उसके पहले आपको एक ऑप्शन मिलेगा कि आपने जितना भी प्रीमियम पे किया है एक्सक्लूडिंग the GST उसको आप वापस ले सकते हैं। चलिए मैं एग्जांपल बताता हूँ। अभी राइट now मैंने इसको 60 किया है, चलिए हम लोग इसको सिंपली 70 कर देते हैं। तो गाइस आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं मेरा जो प्रीमियम है वो स्लाइटली यहाँ पे इंक्रीज हो चुका है। अब गाइस ये काम कैसे करेगा, तो गाइस ये काम इस तरह से करेगा कि मेरी पॉलिसी यहाँ पे जो है ट्वेंटी नाइन ईयर्स की एज पे बेसिकली स्टार्ट होगी और जैसे बीच में अगर डेथ होती है तो एक करोड़ रुपये तो मिलेंगे मिलेंगे। साथ में गाइस यहाँ पे बेसिकली मेरे को एक ऑप्शन मिलेगा, वो है प्रीमियम पे बैक का। गाइस जैसे मेरी एज यहाँ पे जो है 54 ईयर्स की होती है, जबकि मेरा जो कवर है वो 70 तक कवर होता है, तो 54 ईयर की एज में मुझे लगता है कि मेरी सभी लाइबिलिटीज जो है यहाँ पे खत्म हो चुकी है, अब मुझे ये पॉलिसी बंद कर देनी चाहिए। तो उस केस में गाइस आपने जितना भी प्रीमियम पे किया है एक्सक्लूडिंग the GST, वो पूरा का पूरा आप यहाँ पे वापस क्लेम कर सकते हो। और गाइस यही चीज यहाँ पे simply zero cost term plan कहलाती है। इसके अंदर आपका प्रीमियम स्लाइटली थोड़ा सा इंक्रीज हो सकता है लेकिन यहाँ पे आपको ये अच्छा ऑप्शन मिल जाता है कि एक सर्टेन एज के बाद में इस पॉलिसी को आपको डिसकंटिन्यू करने का ऑप्शन मिल जाता है और पूरा प्रीमियम आप वापस यहाँ पे क्लेम कर सकते हो। अगर इस बात करते हैं इसके अंदर कुछ आपको एड ऑन बेनिफिट्स भी मिलते हैं, जैसे कि अगर आप अपने प्रीमियम को दो साल के लिए कभी भी स्किप करना चाहते हो तो आपको एट फोर्टी सिक्स रुपीज और एडिशनल प्रीमियम यहाँ पे पे करना पड़ेगा। साथ में अगर आप एक्सीडेंटल जो डेथ कवर होता है उसके अंदर अगर मान लीजिए दस लाख रुपए और एड ऑन कराना चाहते हो तो उसके लिए आपको सात सौ आठ रुपए पे करना पड़ेगा। साथ में अगर आप वेवर ऑफ प्रीमियम करना चाहते हो, कोई भी क्रिटिकल इलनेस वगैरह होती है, अगर आपको मान लीजिए अटैक वगैरह आता है, ऐसा कुछ होता है, तो उस केस में भी आपको अगर प्रीमियम बंद करवाना है अपना तो उस केस में आपको तीन सौ बारह रुपये देने पड़ेंगे। साथ में जितने भी क्रिटिकल इलनेस है उस केस में भी अगर आप कवर करना चाहते हो तो आपको दो हज़ार पाँच सौ रुपये के समथिंग एडिशनल प्रीमियम पे करना पड़ेगा। लेकिन देखिए गाइस, इन जो पेड बेनिफिट्स होते हैं उसका ज़्यादा कोई यहाँ पे सेंस नहीं होता है। बेटर होता है आप सिंपली एक प्योर term insurance यहाँ पे ले सकते हो और आपको जो फ्री बेनिफिट्स मिल रहे हैं वो यहाँ पे काफ़ी कमाल के हैं। अब गाइस अल्टीमेटली अगर मैं प्रो और कॉन्स की बात करूँ तो प्रो तो ये है कि इसका प्रीमियम जो अगर मैं लीडिंग ब्रांड के साथ में कंपेयर करूँ जैसे कि आईसीआईसीआई और एचडीएफसी, तो गाइस ये तीनों ही कंपनी अपने आप में सबसे बड़ी कंपनी मानी जाती है, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी और मैक्स लाइफ। तो गाइस इसके अंदर आप कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे प्रीमियम थोड़ा बहुत कम देखने को मिलेगा। साथ में ये जीरो कॉस्ट term insurance भी आपको ऑफर कर रहा है, तो ये अच्छी बात है। कॉन्स की बात करूँ तो यहाँ पे जो वेवर ऑफ प्रीमियम है ऑन the critical illness, और नॉर्मली ये जो फीचर है वो basically free of the cost होता है, लेकिन इस प्लान के अंदर मैक्स लाइफ आपको पेड करने के लिए as a add on benefit यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। जबकि गाइस यही चीज अगर आप सिंपली आईसीआईसीआई के अंदर देखेंगे तो आपको वेवर ऑफ द प्रीमियम जो कवर होता है वो basically free of the cost provide किया जाता है। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर गाइस आपको पॉलिसी की और डिटेल्स जाननी है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखी है, जहां पे आप पॉलिसी बाजार के ऊपर सिंपली इसको कंपेयर कर सकते हैं।